fundamental rights को हम लोग पढ़ रहे हैं और fundamental rights में हम लोगों ने इसके पहले जो एक दो वीडियो में हम लोगों ने समझने का जो कोशिश किया कि fundamental rights किस किस को आखिर मतलब की है कि इसमें कौन कौन से विदेशियों को प्राप्त है और कौन कौन से मूल अधिकार विदेशियों को प्राप्त नहीं है। अब यहाँ पे समझने की बात है कि हम लोग अब मूल अधिकार जो हमारा बारह से लेकर के पैंतीस तक में जो डिफाइन किया गया है, इसके बारे में डिटेल्स से अब हम लोग पढ़ेंगे। आज हम लोग बात करेंगे सबसे पहले अनुच्छेद बारह का। अनुच्छेद बारह में क्या बात कहा गया है, इसको हम लोग पहले डिटेल से समझते हैं। अनुच्छेद बारह को समझना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि जब कभी भी मूल अधिकार का बात कहा जाता है तो मूल अधिकार जो होता है एक प्रकार से मनुष्य के लिए बहुत ही मौलिक अधिकार के रूप में इसे हम लोग जानते हैं, क्योंकि मनुष्य का ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए मूल अधिकार का होना अनिवार्य है। अब मूल अधिकार में अगर कोई पाबंदी लगा दे, कोई रोक लगा दे, तो वो कौन लगा सकता है या फिर कौन उसे मौलिक अधिकार दे सकता है? ये तमाम चीज़ों को समझने से पहले हमें अनुच्छेद बारह को समझना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि अनुच्छेद बारह जो है वो स्टेट को परिभाषित करता है। यहाँ पे स्टेट का मतलब ये मत समझिएगा कि झारखंड, बिहार, उड़ीसा ये सब। स्टेट का मतलब हम लोग यहाँ पे समझेंगे कि आखिर इसका क्या प्रोविजंस है। जो आर्टिकल 12 में जो बात कहा गया है कि स्टेट को किस तरह से डिफाइन किया गया है अलग प्रोविजंस में, fundamental rights के कॉन्सेप्ट में, fundamental rights को कंसर्निंग के आधार पर, fundamental rights के आधार पर हम लोग समझेंगे। आर्टिकल 12 जो है एक प्रकार से डिफाइन किया गया है इस पर्पस के लिए ताकि हम संविधान के पार्ट थ्री यानी fundamental rights को समझ सकें और हम उसके अकॉर्डिंग उस पर इम्पोज कर सकें। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि मूल अधिकारों के संदर्भ में हम लोग स्टेट को पढ़ेंगे। भारत सरकार एवं संसद, कहने का मतलब है कि government and parliament of India, that is executive and legislative organs. कहने का मतलब है कि जो हमारा लेजिस्लेटिव है और एग्जीक्यूटिव ऑर्गन्स है, जो हमारा स्टेट के अंदर आता है यानी गवर्नमेंट के अंदर आता है, वे तमाम चीज़ें हमारे किसके अंदर आएगा, स्टेट के अंदर आएगा। राज्य की सरकार एवं विधानमंडल, इसका मतलब हुआ कि गवर्नमेंट और लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट्स, जो राज्य का जो विधानमंडल है वह, और इस विधानमंडल के अंदर भी हमारा क्या आएगा, एग्जीक्यूटिव आएगा और लेजिस्लेटिव ऑर्गन्स आएंगे। उसके बाद भारत के राज्य क्षेत्र के अंदर अथवा भारत सरकार के नियंत्रण के अंतर्गत सभी स्थानीय एवं अन्य प्राधिकारी। इसे डिटेल से समझिए कि स्टेट के अंदर और भी क्या चीज़ें आएगा। एक तो हमारा केंद्र सरकार और केंद्र सरकार में जो संसद है वो, राज्य सरकार और राज्य सरकार के अंदर में जो विधानमंडल है वे वे स्टेट के अंदर आएंगे। स्टेट का मतलब इस बात को समझिए कि एग्जीक्यूटिव और हमारा लेजिस्लेटिव ऑर्गन्स ये इंक्लूड होगा। साथ ही साथ all local authorities like municipalities, पंचायत, डिस्ट्रिक्ट, बोर्ड और कोई भी इम्प्रूवमेंट जो ट्रस्ट है वे सभी हमारे स्टेट के अंदर आएगा। यहाँ तक फॉर एग्जांपल हम जान सकते हैं L I C, O N G C, SAIL, ये जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं या फिर जो भी चीज़ें आप देख रहे हैं जो स्टेच्यूटरी बॉडी है, किसी एक्ट के तहत बनाया गया है या फिर गवर्नमेंट के इंस्ट्रूमेंट की तरह से काम कर रहा है, तो वे सभी चीज़ें हमारा स्टेट के अंदर आएगा। स्टेट को समझना इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये बहुत वाइडर सेंस में इसे हम लोग देखते हैं और वाइडर सेंस होने के वजह से हम यहाँ पे जानेंगे कि जितना भी ऑल टाइप्स ऑफ एजेंसीज या बोर्ड्स, और अगर ये जितने भी ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एजेंसी हैं, अगर गवर्नमेंट के इंस्ट्रूमेंट की तरह से अगर काम कर रहा हो तो वे सभी ऑर्गेनाइजेशन, वे सभी एजेंसीज स्टेट के अंदर आएगा। इस बात को समझिएगा। उसके बाद अगर कोई भी एजेंसी या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर किसी के fundamental rights को अगर वायलेट करता है, अगर वायलेट करता है तो वे चैलेंज कर सकते हैं डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में। आपको मैं बताना चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग, सुप्रीम कोर्ट के अगर स्टेटमेंट को हम समझने की कोशिश करें तो सुप्रीम कोर्ट कहता है कि निजी इकाई अथवा एजेंसी को भी राज्य समझा जाएगा जो राज्य के संस्थान के रूप में कार्य करता है। कहने का मतलब है according to Supreme Court even a private body और any agency working as an instrument of states fall within the meaning of state under article 12। कहने का मतलब है कि जो भी इंस्ट्रूमेंट है, लाइक प्राइवेट बॉडी हो या कोई प्राइवेट एजेंसी हो, अगर वो गवर्नमेंट का इंस्ट्रूमेंट की तरह से काम कर रहा हो तो वो स्टेट के परिभाषा में फॉल करेगा और उसे स्टेट कंसिडर किया जाएगा अंडर article 12। क्लियर है यहाँ तक बात समझ में आ गया होगा I think, I think आप सभी को। यहाँ पे एक आपको प्रोविजंस भी मिलता है कि मूल अधिकार को मूल अधिकार इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि अगर आपका फंडामेंटल राइट को कोई इन्फ्रिंज करता है, कोई वायलेट करता है, कोई आपका इंक्रोच करता है, तो आपके पास एक अधिकार है जो सीधे आप उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय जा सकते हैं। उच्च न्यायालय के लिए आपको जो सशक्त करता है, जो मजबूती करता है, जो प्रदान करता है आपको प्रोविजंस के रूप में, वो 226 अनुच्छेद है जो सीधे आप देखिए आमतौर पर कोई भी मैटर में आप सीधे हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते, स्टेप बाय स्टेप आप जाना होता है। लेकिन अगर इनकेस आपका fundamental rights अगर इंक्रोच या वायलेट हुआ है, then you have a right to go और move directly high court and Supreme Court. If you move high court then you have a right under 226 article, and if you have decided to go the Supreme Court you have the right 32 articles and you can move Supreme Court against or appeal If somebody और सम बॉडी और एजेंसी इनवायलेट और इंक्रोच योर fundamental rights, अगर fundamental rights को कोई भी संस्था, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी एजेंसी जो गवर्नमेंट के इंस्ट्रूमेंट के तरह काम करे और वही अगर आपको इंक्रोच कर रहा है fundamental rights को, तो आप सीधे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। यहाँ पे मुख्य रूप से हमें देखना था कि अनुच्छेद 12 क्या कहता है। अनुच्छेद 12 स्टेट का परिभाषा डिफाइन करता है, किस संदर्भ में, fundamental rights को केंद्र बिंदु में रख करके। I hope ये सारी बातें आपको समझ में आ गया होगा। और अगर चैनल में नए हैं दोस्त तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। आपके हर एक सब्सक्रिप्शन से, सब्सक्राइब करने से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। मैं कोशिश करता हूँ article 13 को समझने की कि लॉ क्या है, और ये हम केंद्र बिंदु, बिंदु में रखेंगे fundamental rights को। आखिर लॉ कहाँ से कहाँ कर्टेल हो सकता है, इनवैलिड हो सकता है, लॉ क्या होता है, ये तमाम चीज़ें हम देखेंगे article 13 में। तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद।